नमास्कार दोस्तों दोस्तों देखा जाए सनी देवल की मूवी गदर टू को रिलीज हुए पूरे एक महिने पूरे हो चुके हैं और कल इसका पांचवां संडे था यानि की 31 तिर लेकिन दोस्तों इस मूवी ने चिस हिसाब से बॉक्स ओफिस केलेक्शन किया है ये वाकई म अपने आप में एक तवाई है तवाई क्या ये एक अपने आप में बहुत बड़ा जादू है क्योंकि इस मूवी के पास सो भी नहीं है और एक महने से जादा हो चुके हैं लेकिन इन सब के बावजूद भी ये मूवी ने एक करों के उपर का बॉक्स ओफिस केलेक्शन किय है तो आप समझ सकते हैं कि अगर इस मूवी के पास सो दवा के होते तो ये मूवी कितना बॉक्स ओफिस केलेक्शन करती सायब मुझे लग रहा है कि ये मूवी इंडिया की सबसे बड़ी मूवी बन जाती बॉक्स ओफिस केलेक्शन के मामले दे वहीं दोस्तों अगर हम इस ग्रॉस केलेक्शन की बात करें तो इस मूवी ने 604 करोन का अकड़ा क्रास कर दिया है और वर्ल्ड वाइट के मामले में देखा जाए दोस्तों इस मूवी ने 670 करोन का अकड़ा क्रास कर दिया है वहीं आज की बात करें मंडे की तो मंडे वाले दिन भी देखा जाए ये मू जाएगा 514 करों 57 लाग रुपए ये अपने आप में दोस्तों वाकई में बहुत बड़ी तवाई है कोई माने चाहें ना माने लेकिन दोस्तों इस मूवी के पास अगर सो दवा के होते तो ये मूवी 100% इंडिया की सबसे बड़ी मूवी होती और सायद ये बॉक्स ओफिस के मूवी ने जीसे आप से केलेक्शन किया है जीसे आप से केलेक्शन कर रही है ये भी अपने आप में बहुत बड़ी बात है और ये भी अपने आप में देखा जाए बहुत बड़ा जादू आकड़ा है क्योंकि इस आकड़े को तो खुद सनी देवल ने भी नहीं सोचा कि उनकी movie इतना box office collection कर सकती है, देखा जाए दोस्तों ये सिर्फ public की movie है, public का प्यार है और कुछ भी नहीं है, क्योंकि जो इसका collection बता रहा है, वो यहीं बता रहा है कि ये public की movie है, तो दोस्तों आपका क्या कहना है, इन सब बातों को लेकर के comment में हमें जरूर बताएं, हम सकार, बाइ बाइ